ऑल ऑफ यू. इस वीडियो में हम Pediatrics का rapid revision करेंगे। आपको काफ़ी कुछ घंटों में आपको पूरा Pediatrics का रिवीजन करवा दूंगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करेगा। स्टार्ट करते हैं हम Growth वाले चैप्टर से। सबसे पहले नियोनेट्स क्या होते हैं? नियोनेट है फर्स्ट 28 डेज वाले को हम नियोनेट्स बोलते हैं और फर्स्ट ईयर ऑफ लाइफ वालों को हम इन्फेंट बोलते हैं। ये टर्मिनोलॉजी याद करनी है, ऐसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, कभी पूछ ले तो बेसिक है, याद रखना। शार्की स्टेप का याद रखना है आपको कि लेस देन 12.5 हमेशा माल न्यूट्रिशन कंसिडर होगा, ठीक है। ये नंबर याद रखना है 12.5। Growth चार्ट की बात करें हम तो Growth chart under five children, under five year के चिल्ड्रंस के लिए है और प्रीफर्ड कौन सा है? W H O growth chart, ठीक है, 2006 में आया था, ठीक है। अगर वेट करें Pediatrics के वेट के बारे में तो एवरेज वेट उसका होता है 2.8 प्लस 2.4 पॉइंट प्लस प्लस कर सकते हो, इस रेंज में होता है, एवरेज 2.8 होता है, ठीक है। फर्स्ट ईयर में जो वेट होता है वो उसका 3 टाइम्स बढ़ जाता है, मतलब आखिरी साल देखोगे 3 है, 3 3 से 9, 9 के जी वेट हो जाएगा। 10 साल बाद देखोगे तो 10 के जी। ये बेसिक दो टर्मिनोलॉजी है, वैसे तो कभी पूछा नहीं है आज तक, पर कभी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए पहले साल में 3 गुना, 10वें साल में 10 गुना। हाइट की बात कर चुका तो एक क्वेश्चन आ चुका है हाइट के ऊपर, तो हाइट का याद रखना। बर्थ पे होता है 50 सेंटीमीटर, सेकेंड ईयर में होता है 90 सेंटीमीटर और डबल हो जाता है लगभग 4.5 साल में, 4 से 4.5 साल में उसकी हाइट डबल हो जाती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ चुका है, at what age the child is half of adult age. Adult age कितनी होती है? 180 सेंटीमीटर एवरेज, मतलब हाफ कब होगी, मतलब 90 सेंटीमीटर कब होता है, तो 2 साल में। INICET का क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। Upper segment lower segment ratio, upper segment हमेशा स्टार्टिंग में बड़ा होता है और जब जैसे जैसे एज होती है 7 टू 10 ईयर में वो बराबर हो जाता है, ठीक है। वैसे कोई पूछने वाला नहीं है पर याद रखना है, ठीक है। अब आते हैं शॉर्ट स्टेचर के। लॉन्ग शॉर्ट स्टेचर का ही मोस्टली पूछते हैं और आएगा भी यही आएगा। तो पहले डेफिनेशन क्या है, या तो थर्ड परसेंटाइल हो उससे कम हो, या फिर 2 स्टैंडर्ड डिविएशन से कम हो, ये याद रखना। कभी कभी 3 में कंफ्यूज हो जाता है, तो हमेशा बेसिक ये जो नंबरिंग है ये याद रखनी है। कभी भी एम्स या नीट के क्वेश्चन में से ऑप्शन में कंफ्यूज कर सकते हैं आपको कि 2 स्टैंडर्ड डिविएशन था या 3 स्टैंडर्ड डिविएशन थी। प्रोपोर्शनेट, इसका मतलब है कि दोनों अपर सेगमेंट लोअर सेगमेंट बराबर ही कम हुए। डिसप्रोपोर्शनेट मतलब अपर सेगमेंट किसी में अपर सेगमेंट कम है जिसका लोअर सेगमेंट कम है, ठीक है। प्रोपोर्शनेट में क्या क्या हो सकता है, फैमिलियल हो सकता है, मतलब पेरेंट पेरेंट छोटे हैं तो बच्चा भी छोटा आएगा। इसमें आपकी बोन एज जो है वो आपकी नॉर्मल एज के बराबर ही कंसिडर होगी। जब आप क्रोनोलॉजिकल एज निकालोगे बोन एज वो क्रोनोलॉजिकल एज के बराबर होगी, ठीक है। अगर Growth हार्मोन डिफिशिएंसी होती है तब आपको बोन की एज जो मिलेगी ना वो क्रोनोलॉजिकल एज से कम मिलेगी डेफिनेटली। अब एक और एक किस में ज़्यादा मिलेगी, ये बोन एज कम तो बहुत में मिलती है, ये वाला याद रखना, बोन एज ज़्यादा कब मिलेगी क्रोनोलॉजिकल एज, प्रिकोशियस puberty, ओके। तो ये मैं हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है, ये चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। Bone age greater than chronological age is find in precocious puberty, और ये वाला याद रखना है फैमिलियल में बराबर होगी, बाकी सब में आपको कम मिलेगी, ठीक है। Growth हार्मोन, अब ये इधर का गया डिसप्रोपोर्शनेट में, डिसप्रोपोर्शनेट शॉर्ट ट्रंक है और है शॉर्ट लिम्ब है, ठीक है। मतलब ट्रंक ऊपर वाला पार्ट छोटा है, वो कब होगी, जब स्पाइन में कोई दिक्कत होगी, जैसे टीबी पॉट स्पाइन में, एलेजिली सिंड्रोम, सिंड्रोम का नाम याद रखना है, स्पेंडोएपिफाइजल डिस्प्लेसिया, ठीक है। ये जो स्पाइन की दिक्कत है ना, स्पाइन में जब दिक्कत आएगी, स्पाइन छोटी होगी तो ऊपर का जो वो आपको छोटा दिखेगा, ठीक है। शॉर्ट लिम्ब, लिम्ब कब छोटे होंगे, रिकेट्स हो सकता है, रोटा याद रखना आपको, R O T A, rickets, osteogenic imperfecta, thyroid decrease thyroid, hypothyroidism and achondroplasia. तो दो चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट है, ऑस्टियोजेनिक इम्परफेक्टा, ट्रायड हमेशा पूछा जाता है, अगर आपको रिवाइज नहीं हो तो यहाँ रिवाइज हो रहा है। रिकरेंट फ्रैक्चर होगा, ब्लू होगा, डेफनेस होगा, ट्रायड याद रखना है, ठीक है, आरबीडी, ठीक है, recurrent fracture, blue sclera and deafness, ठीक है, ऑस्टियोजेनिक इम्परफेक्टा इंपॉर्टेंट है। अकंड्रोप्लेसिया, इसमें ऑटोसोमल डोमिनेंट डिजीज़ है, शैम्पेन ग्लास और पेल्विस और ट्राइडेंट हैंड, आपको ये याद रखना है, कभी कोई क्वेश्चन में आ जाए शैम्पेन ग्लास पेल्विस और ट्राइडेंट हैंड है और ऑटोसोमल डिजीज तो अकंड्रोप्लेसिया। बाकी ये शॉर्ट का याद रखना है रोटा, ठीक है, रिकेट्स, ऑस्टियोजेनिक इम्परफेक्टा है, थायराइड एंड एकोंड्रोप्लेसिया, ठीक है। अब बात करते हैं हम माइक्रोसिफेली की। Head circumference minus three standard deviation से छोटा हो तो माइक्रोसिफेली कंसिडर होगा। शॉर्ट स्टेचर का क्या था, minus two standard deviation. Microcephaly का क्या है, माइनस थ्री स्टैंडर्ड डेविएशन, ये याद रखना बस। फॉन्टेनल एंटीरियर कौन सा होगा, डायमंड शेप होता है, पोस्टीरियर ट्रायंगुलर शेप होता है, ठीक है, बेसिक याद रखना है। एंटीरियर का कब क्लोज होता है, बारह से अट्ठारह महीने, पोस्टीरियर कब क्लोज होता है, close to six to eight week, ठीक है, स्टार्टिंग के एक दो महीने में, ठीक है, पोस्टीरियर क्लोज हो जाता है, एंटीरियर वाला एक साल बाद होगा, ठीक है, ये पूछा गया है ना, ये दोनों याद रखना है। फिर है order of cause of death, ये क्वेश्चन आया था एम्स में, वैसे तो कोई याद करने की सीक्वेंस नहीं है पर क्वेश्चन आ चुका है इसलिए याद कर सकते हैं। निमोनिया सबसे ज़्यादा कॉज डेथ का है, फिर डायरिया है, फिर इंजरी है, देन मलेरिया, ठीक है। मलेरिया तो आप शायद ही होगा, पर उस समय जिस समय पूछा था उस समय का होगा, ठीक है। तो ये चार ही दिए थे बस, इंटरचेंज थे। मलेरिया से अब डेथ नहीं होती पर इसीलिए वो लास्ट में अगर आए तो ये कंसीडर कर लेना, याद रख लेना, मलेरिया सबसे लास्ट में रखना है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट चैप्टर पर आते हैं। फर्स्ट चैप्टर हमारा इतना ही है, इसमें मोस्टली जो इंपॉर्टेंट थे वो मैंने बता दिए। rapid revision में आप इतना डिटेल में नहीं जाएंगे पर जल्दी जल्दी पूरा कवर करेंगे, ठीक।
Development में क्या क्या पूछते हैं? Development में ये आपको रटने की ज़रूरत है, क्या क्या पूछे हैं क्या क्या वो बता देता हूँ। और थोड़ा ग्रोस मोटर मोस्टली पूछ लेते हैं। ग्रोस मोटर में फर्स्ट सेकंड थर्ड में तो आपकी याद रखना ये प्लेन है, प्लेन के नीचे रहे मतलब हेड सपोर्ट नहीं हो सकता, तो फर्स्ट मंथ का हेड सपोर्ट होने लग जाए तो सेकंड मंथ हेड अब ऊपर भी करने लग गया है वो, तो थर्ड मंथ का है ना। First second third, six eight tenth और ट्वेल्थ, ये सीक्वेंस याद रखना, दो दो छोड़ के, six seven eight nine ten. पहले बैठेगा बच्चा सपोर्ट पे, फिर बैठेगा बिना सपोर्ट के, फिर खड़ा होगा सपोर्ट के, फिर बिना सपोर्ट के, तो ये चार आपको याद हो जाएंगे, one two three six eight nine ten, है ना। तो आ चुका है walk with support, without support, तो बारहवां महीना आएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आ चुका है। फिफ्टींथ मंथ में वो चलने लग जाता है, ठीक है, बिना सपोर्ट के। और थर्ड ईयर में ट्राइसिकल का है, ठीक है, और go upstair with alternate feet and downstair with two feets, two step, two feets per step, okay, ठीक है। फिर फोर्थ ईयर में goes upstair and downstair with alternate feets. Sorry for the interruption. अब हम यहाँ पे थे कि ट्वेल्थ मंथ में वो walk with support, walk without support, ठीक है, वॉक विथ सपोर्ट है and walk without support is fifteen month, okay. तो ये क्वेश्चन ये ट्वेल्थ मंथ का पूछ रखा है, मैंने पहले गलत बताया था, वॉक विदाउट सपोर्ट नहीं, वॉक विथ सपोर्ट है, ठीक है। सेकेंड ईयर में गॉट स्टेप स्टेप, वो दो फीट पर स्टेप करके चलेगा, ठीक है। थर्ड ईयर में वो दो ऊपर जाने के लिए तो अल्टरनेट यूज़ करेगा और नीचे आने के लिए दो फीट है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछ रखा है। चौथे साल में वो दोनों के लिए अल्टरनेट फीट के लिए ऊपर नीचे दोनों कर सकता है, ठीक है। तो ये है अपना ग्रोस मोटर का। फिर आपको याद रखना है फाइन मोटर का, इसमें क्या क्या पूछ रखा है, तो एक तो मैच्योर पिंसर ग्रास्प का पूछ रखा है कि ये ट्वेल्थ मंथ में आता है, ठीक है, और खुद स्पून से लेकर अट्ठारह महीने तक खा लेगा, ठीक है। यूनिडेक्स्ट्रस कब तक, छः महीने में यूनिडेक्स्ट्रस है, ठीक है, बायोडेक्स्ट्रस फिफ्थ मंथ, यूनिडेक्स्ट्रस, फिर मैच्योर पिंसर का। मोस्टली अगर पूछेंगे तो यही पूछेंगे कि मैच्योर कब आ जाता है, यूनिडेक्स्ट्रस कब आ जाता है, बायोडेक्स्ट्रस कब तक रहता है और फीड, ठीक है। बाकी ये चीज़ें ये पूछ सकते हैं मोस्टली, ये वाला पूछेंगे। लॉक्स एस टी डी आपको याद रखना है, L O X and S T D, two three double four five six, ये अगर याद रखोगे ना आप तो इसमें से एक क्वेश्चन पूछ सकता है। Line, circle, cross, square, triangle and diamond, ठीक है। तो ये कौन कौन से ईयर में आ जाता है, तो स्क्वायर वाला पूछ रखा है कि चौथे साल में वो स्क्वायर ड्रॉ कर लेता है, सेकेंड ईयर में ऐसे ही ड्रॉ करेगा, ठीक है। अब आते हैं सोशल माइलस्टोन में।
तो सेकेंड मंथ पे सोशल स्माइल आ जाती है, पहले मंथ में वो नहीं करता है। तीसरे महीने में वो मदर को रिकॉग्नाइज़ करने लग जाता है। छठे महीने में मिरर प्ले करता है। नाइन्थ मंथ में बाय बाय करता है, ठीक है। ये आपको ऐसे याद रखना है कि नौ महीने वो अपनी मदर के साथ रहा है, अब नौ महीने बाहर रख लिया है तो बोल रहे ठीक है आपका एहसान पूरा हुआ, मैं जाता हूँ, ठीक है। और एक साल में लड़का बिगड़ जाता है तो किससे करने लग जाता है, ओके। तो ये दो चीज़ें याद रखनी, जो पूछ रखा है वो याद रखना है, ठीक है। थर्ड साल में वो नेम, एज, जेंडर्स सब याद रखना है, ठीक है, ये पूछ चुके हैं, ठीक है। ये अपने माइलस्टोन में हो गए। लैंग्वेज माइलस्टोन में अभी तक तो कुछ नहीं पूछा है, बस मोनो सिलेबस बाय सिलेबस कब तक होता है वो याद रखना, सिक्स और नाइन्थ, ठीक है। एक साल में वो दो से तीन वर्ड्स विथ मीनिंग याद रखता है। तो एक साल का तो हमेशा का याद रखना है, चारों में एक एक साल में क्या होता है वो तो याद ही रखना है। क्या पता क्वेश्चन ये साथ है इसमें से कौन सा एक साल में नहीं सीखता है, क्योंकि वो सिंपल ही देने वाले, टफ नहीं देने वाले, तो वन ईयर का मोस्टली पूछने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। बिहेवियर डिसऑर्डर्स में मैंने ज़्यादा ऐड नहीं किया क्योंकि आज तक पूछा नहीं है। नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस के बारे में पूछा है, तो ये आपको याद रखना है कि पाँच साल एज लिमिट याद रखनी है, पाँच साल के बाद भी अगर यूरिनेट करता है नाइट में तो उसको, ठीक है। बेड अलार्म टेक्निक के बारे में पूछ रखा है, ठीक है, इसके लिए। बाकी ऐसे कोई क्वेश्चन नहीं आया अभी। फिर हम नेक्स्ट पे आ जाते हैं puberty और adolescent चैप्टर पे। तो बस ये सीक्वेंस याद रखनी है, पूछ रखा है। थेलार्स मतलब बेस्ट ब्रेस्ट Development पहले होगा, फिर puberty आएगी, फिर Growth सपोर्ट आएगा, फिर मेनार्क होगा, ठीक है। ये puberty, उसके बाद हम आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ नियोनेट्स में, ठीक है। टर्म नियोनेट्स कब कंसिडर करेंगे, थर्टी सेवन से फोर्टी टू। प्री टर्म कब, लेस देन थर्टी टू, ठीक है, जेस्टेशनल एज के अकॉर्डिंग, ठीक है। नाइन्टी परसेंटाइल के ऊपर अगर हो तो वो लार्ज फॉर डेट होगा, मतलब बड़ा हो जाएगा डेट के अकॉर्डिंग, ठीक है। ये किस किस में मिल सकता है, तो ये इन्फेंट विद डायबिटीज़ है, कंजेनाइटल हाइपोथायरॉयडिज्म है, सोटो सिंड्रोम है, एंड बेकविथ विडमैन सिंड्रोम है, ठीक है। चार चीज़ें हैं जिसमें आपको बड़ा बच्चा मिल सकता है, ठीक है। प्री टर्म के कैरेक्टरिस्टिक्स कभी कभी पूछ लेते हैं, तो इसका एंटीरियर फंटनल लार्ज होगा, वाइडली ओपन होगा, पिन्ना सॉफ्ट और डिफॉर्मेबल होगा, breast bud less than five centimetre, ये लेस देन फाइव सेंटीमीटर याद रखना है, ठीक है, कभी पूछ सकते हैं, sorry less than five centimetre, okay, गलत हो गया। अंडर अनडिसेंडेड टेस्टिस होगा और फीमेल अगर होगी तो उसका लेबिया माइनोरा विजिबल होगा, ठीक है। अब आते हैं प्राइमरी Neonatal रिफ्लेक्सेस के ऊपर। तो वैसे तो आज तक एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा है, बस दो का आप याद रख सकते हो कि रूटिंग रिफ्लेक्स बत्तीस हफ्ते में आ जाता है और एक महीने के बाद डिसअपेयर हो जाता है। मोरोज रिफ्लेक्स अट्ठाईस से सैंतीस वीक में बिगिन होता है, मतलब यही एवरेज है बत्तीस वीक के, और डिसअपेयर पाँच से छः महीने होगा, ठीक है। ये याद रखना है ना, ये पूछ सकते हैं। एक्सर्जरेटेड मोरोज रिफ्लेक्स कब आएगा, stage one of hypoxic ischaemic encephalopathy, okay, ज़्यादा मोरोज रिफ्लेक्स स्टेज वन में आएगा, ठीक है।
ये दोनों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, cephalhematoma and caput. Caput and haemat, haematoma लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है, हेमरेज है, ये बात ध्यान रखनी है, ठीक है। और ये कौन सी हेमरेज है, सब पेरियोस्टियल, मतलब पेरियोस्टम की जो लेयर है बोन की उसके नीचे, ठीक है। इसी वजह से ये सूचर क्रॉस नहीं करेगा, ठीक है। मान लीजिए ये बोन है, ठीक है, अब इसकी पेरियोस्टम ये है, ये इसकी पेरियोस्टम है, अगर यहाँ पे हुआ तो सूचर क्रॉस थोड़ी ना करेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपको। चौबीस घंटे लगते हैं अपीयर होने में और पाँच से सात हफ्ते लग जाते हैं इसको डिसअपियर होने में, ठीक है। Neonatal जॉन्डिस इसकी वजह से हो सकता है। ये पांच पॉइंट याद रखना है। केपट हेमेटोमा वहाँ पे ध्यान रखना है, इधर केपट याद रखना है, ठीक है। केपट में एडिमा होगा लेयर ऑफ स्काल्प्स में, ठीक है। ये सूचर क्रॉस कर सकता है स्काल्प के लेयर में ऊपर वाले में, तो इधर से इधर जा सकता है। बर्थ पे प्रेजेंट होगा, ठीक है, ये चीज़ एक और है। और जल्दी ही डिसअपियर एक दो दिन में, और जॉन्डिस नहीं करेगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। सेफेल हेमेटोमा केपट में आप कभी भी मिस्टेक नहीं कर सकते। ये जिस जो चीज़ें मोस्टली आस होती है ना उनमें गलती करिए तो फिर सिलेक्शन पक्का नहीं है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं Neonatal resuscitation प्रोग्राम। इसमें भी इतना कुछ याद रखने का नहीं है, बस बेसिक बेसिक जो है वो मैंने लिख दिए, ठीक है। सबसे स्टार्टिंग में क्या चेक करते हैं, टर्म है, गुड मसल टोन है, ब्रीदिंग और क्राइंग है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये तीन चीज़ें चेक करते हैं, कभी आ सकता है। टर्म जेस्टेशनल है, गुड मसल टोन है, ब्रीदिंग एंड क्राइंग है, ठीक है। अब अगर हार्ट रेट हंड्रेड से नीचे है, हार्ट रेट उसकी हंड्रेड से भी नीचे है, तो आपको पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन करना है, ठीक है, साठ सेकेंड तक। फिर सेचुरेशन भी चेक करना और कार्डियक मॉनिटरिंग करनी है, ठीक है। अगर साठ के भी नीचे चला गया हार्ट रेट, हम कभी भी किसी पेशेंट का हार्ट रेट और S P O two check करेंगे ना, तो हार्ट रेट अगर साठ से भी नीचे जाए तो चेस्ट कंप्रेशन करना है, हंड्रेड परसेंट ओ टू सप्लाई करना और इंट्यूबेट भी करना, साठ से नीचे नहीं जाने देना, ठीक है। एक और बार चेक करा, उसके बाद भी साठ से नीचे है तो एड्रेनलिन लगाना है, तीन टाइम लगा सकते हैं। फिर भी कम है एड्रेनलिन के बाद तो दो कॉज हो सकते हैं, हाइपोवोल्यूमिया और न्यूमोथोरेक्स, ठीक है। ये इतनी सी बड़ी सीक्वेंस मैंने उसको पूरा कंसाइज कर दिया। अगर एस पी ओ टू ही कम है, मतलब सेचुरेशन ही कम है, तो क्लियर करना है एयरवे, फिर से एक बार सेचुरेशन चेक करना है, फिर भी कम आ रहा है तो सी पेप करना है, ठीक है। क्योंकि हो सकता है कि वो सर्फेक्टेंट नहीं बनने की वजह से प्रीटर्म हो, उसकी वजह से एस पी ओ टू, तो इसलिए वो सी पेप उसका ट्रीटमेंट लिखा, ठीक है। तो इतना सा है Neonatal resuscitation, इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, ठीक है।
अब ये पूछ जो रखा है, best way to assess adequate response on ventilation during neonatal resuscitation, तो ये है इम्प्रूवमेंट इन हार्ट रेट, ठीक है। अगर रिससिटेशन कर रहे हैं, इम्प्रूवमेंट आ रही हार्ट रेट में, तो वो मतलब आप सही कर रहे हो उसको। सक्शनिंग का ऑर्डर पूछे, पहले माउथ में देन नोज में, ठीक है, मुंह का पहले नोज में बाद में। चेस्ट कंप्रेशन, ठीक है, थ्री इज टू वन के रेशो में, नियोनेट्स का है, ठीक है। थंब इनसर्कलिंग टेक्निक से करते हैं, ओके, ये रेशो याद रखना है three is to one. IUGR के बारे में बात करते हैं तो दो तरह के होते हैं, सिमेट्रिक और एसिमेट्रिक, ठीक है। अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, कभी आ जाए तो पूछना है। इसमें इंसल्ट का टाइम सिमेट्रिक में कब होगा, फर्स्ट और अर्ली, असिमेट्रिक का कब होगा, लेट, ठीक है। इटियोलॉजी क्या होता है, अर्ली जेनेटिकली कोई इन्फेक्शन हो, बाद में क्या होगा, अंडर न्यूट्रिशन, हाइपरटेंशन, एनीमिया, ठीक है। दो पॉइंट याद रखने, कभी कभी पूछे तो याद रखना, अभी तक तो कोई नहीं पूछा। Neonatal SEPSIS के बारे में बात करते हैं। Most common responsible for neo Acinetobacter followed by Klebsiella, okay. Neonatal hypothermia के बारे में बात करें तो थर्टी सिक्स से कम टेम्परेचर हाइपो, सीवियर कब होगा, बत्तीस से नीचे। कंगारू मदर का पूछा है, skin skin to skin contact between the baby and mother, ठीक है, ये तो के एम सी तो सबको पता होती है। फिर हम आते हैं हाइपोग्लाइसीमिया में, forty forty five, plasma glucose forty five, blood glucose forty, ये याद रखना है, ठीक है। Problem in infant with diabetic mother, अगर डायबिटिक मदर है तो उसके इन्फेंट को क्या क्या दिक्कत आ सकती है, ठीक है। मैक्रोसोमिया होगा, बड़ा होगा हेड। मेटाबॉलिक में हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है, hypocalcaemia, hypomagnesemia, polycythaemia, neonatal jaundice हो सकता है, ठीक है। रेस्पिरेटरी सिस्टम में मोर चांस ऑफ आरडीएस, ठीक है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम के ज़्यादा चांसेस है। सबसे इंपॉर्टेंट याद रखना है, मोस्ट कॉमन कंजेनिटल एबनॉर्मलिटी इसकी वीएसडी है, बस मोस्ट स्पेसिफिक याद रखना टीजीए है, okay, transposition of great artery most specific. अगर ये हुआ तो मतलब डायबिटिक मदर को ही हो सकता है मोस्टली, ठीक है। सीएनएस में मोस्ट स्पेसिफिक है सेक्रल एजेनेसिस, जबकि मोस्ट कॉमन क्या है, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट, ठीक है, ये दोनों याद रखना है। फिर है perinatal asphyxia, part of brain most common involve in HIE. अब टर्म है, प्री टर्म है तो कौन कौन से अलग अलग होंगे, ठीक है। टर्म नियोनेट है तो पैरासेजाइटल, प्री टर्म है तो पैरावेंट्रिकुलर, ठीक है। इसमें क्वाड्रिप्लीजिया होगा, टर्म में चारों चले गए और प्री टर्म में डाइप्लीजिया होगा, ठीक है, पूछ सकते हैं ना। अब सबसे मेन इंपॉर्टेंट है APGAR score.
ए से अपीयरेंस, पी से पल्स, जी से ग्रीमेंस, ए से एक्टिविटी और रेस्पिरेशन, ठीक है। अपीयर कैसा होगा, इधर कम्प्लीटली पिंक है, इधर कम्प्लीटली ब्लू है, बीच में एक्सट्रीमिटीज से ब्लू है, ठीक है। पल्स रेट अच्छी है सौ के ऊपर, इसमें एब्सेंट है और इसमें सौ के नीचे, मतलब कोई रिस्पॉन्स करता है कि नहीं, तो कुछ मुंह में डालते हैं तो नो रिस्पॉन्स आता है, इसका ग्रीमेंस करता है और कफ और स्नीज कर देता है मुंह में अगर कुछ उसके आ, कुछ भी डालते हैं। एक्टिविटी कैसी है, इधर मूविंग है, इधर फ्लेसिड है, इधर सम फ्लेक्शन है, ठीक है। रेस्पिरेशन कुछ भी नहीं है, इधर स्ट्रॉन्ग एफर्ट्स है, इधर स्लो है। इसके हिसाब से ज़ीरो वन टू आपको देना है। ये कुछ कुछ चीज़ें हैं, APGAR SCORE है जो मैंने पैर के बताया कि एपर्ट सक्सीडेंट, ये सब आपको या तो स्क्रीनशॉट लेके रख लो इन सब का, एक दिन पहले अगर नहीं पढ़ के जाओगे तो कोई सेंस नहीं, क्योंकि भूल जाओगे आप, ठीक है। ठीक है, APGAR SCORE के बाद हम जाएंगे HIE के स्टेज पर, ओके। HIE के स्टेज में एक तो मैंने बता दिया था स्टेज वन कैसे आइडेंटिफाई करनी है, मोरोज रिफ्लेक्स बढ़ जाएगा, हाइपर अलर्ट होगा बच्चा, है ना। और स्टेज टू में याद रखना है सीजर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। बस वो स्टेज आपको आइडेंटिफाई करने के लिए क्वेश्चन दे सकते हैं। स्टेज वन में क्या होता है, हाई मोरोज रिफ्लेक्स बढ़ा हुआ होता है और हाइपर अलर्ट होता है, और एग्जैक्ट टू पे क्या होता है, सीजर प्रेजेंट होता है HIE में, ठीक है। पहले में सिंपैथेटिक, दूसरे में पैरासिम्पैथेटिक और दूसरे में बोथ, ठीक है। Silverman स्कोर्स एम्स में पूछा जाता है। Silverman SCORE में आपको याद रखना है, मोस्टली आपको फ़ोटोज़ देंगे ना। अपर चेस्ट रिट्रैक्शन अगर प्रेजेंट है, chest abdomen risk rise together, अगर दोनों साथ साथ में चल रहे हैं, chest wall leg behind abdomen, chest wall ऊपर है और एब्डोमेन उसके बाद ऊपर आ रहा है, chest wall abdomen move in opposite direction, okay, ये पहला पॉइंट है। लोअर अगर रिट्रैक्शन है, जिफिस्टर्नम में रिट्रैक्शन है, नेज़ल फ्लेयर है, मतलब नेज़ल में काफ़ी स्पेस दिख रहा है, ग्रंट है, ये सब Silverman SCORE तो आपको रटना पड़ेगा, ठीक है। ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, बाकी ये एम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के लिए। तो जो आरडी है वो डिफिशिएंसी ऑफ सर्फेक्टेंट की वजह से होता है। सर्फेक्टेंट का कैसे बना है, डीपीपीसी और लेसिथिन की, Phosphatidyl glycerol, cholesterol and surfactant protein ABCD पूछे नहीं है। क्लिनिकल फीचर में आपको ब्रीदिंग रेट साठ से ऊपर मिलेगा और रिट्रैक्शन दिखेगा और ग्रंटिंग दिखेगी, ओके, ये याद रखना है। राउंड ग्लास मिलेगा आपको एक्सरे में। और लेसिथिन स्फिंगोमाइलिन रेशो ये आपको याद रखना है, ठीक है, more than two ratio one mature surfactant के लिए, ठीक है, कभी भी आ सकता है, ये इंपॉर्टेंट है लेसिथिन।
फिर प्रिवेंशन के लिए हम क्या करते हैं, बीटा मिथासोन या डेक्सामेथासोन, ये याद कैसे रखते हैं, बीटा मतलब दो बाय, तो दो डोज देना है, ठीक है। और दो डोज देने, चौबीस एम जी कंप्लीट करनी है तो बारह बारह के दो डोज देने हैं, ठीक है। डेक्सा के छः के चार डोज देने। ब्रोंको पल्मोनरी डिस्प्लेजिया, ठीक है, तो ब्रोंको पल्मोनरी डिस्प्लेजिया उनमें होगा जिसमें हाइलिन मेम्ब्रेन डिजीज़ थी और आपने उसको मैकेनिकल वेंटिलेशन पे ट्रीट किया है, ओके। नेक्रोटाइजिंग एंट्रोकोलाइटिस, ये आपको याद रखना है। रिस्क फैक्टर क्या है, प्रीमेच्योरिटी या फार्मूला फीड, ठीक है। मॉडिफाइज बेल स्टिचिंग, ये आपको याद रखनी है। फर्स्ट का है first A first B, second का है सेकंड ए सेकंड बी। इसमें क्या मिलेगा, फर्स्ट ए में आपको ब्लड मिलेगा स्टूल में, ओकल्ट ब्लड, इसमें फ्रेश ब्लड मिलेगा, ओके। एब्डोमिनल एक्सरे नॉर्मल भी हो सकता है और माइल्ड इंटेस्टाइनल डायलेशन भी हो सकता है। सेकंड ए में आपको नीमोटोसिस इंटेस्ट, मतलब ये जो इंटेस्टाइन्स की वॉल है ना, इसमें आपको एयर फ्लूइड मिलेगी, ठीक है, ये वॉल के अंदर, ओके। सेकंड बी में आपको पोर्टल वेन में गैस शेडो मिलेगी। थर्ड ए में आपको मिलेगा पेरिटोनाइटिस और थर्ड बी में आपको नीमोपेरिटोनियम, ठीक है, मतलब पेरिटोनियम में एयर। ये स्टेज याद रखनी है आपको, है ना, ठीक है। First first A first B second A second B third A third B, यही पूछ सकते हैं आपको, ठीक है। Neonatal जॉन्डिस के बारे में बात करेंगे तो क्लिनिकली कब दिखेगा आपको, पाँच से ज़्यादा होगा तब। और फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल को डिफ्रेंशिएट करना सबसे इजी है और यही सबसे ज़्यादा पूछा जाएगा, ठीक है। अगर पहले चौबीस घंटे में आपको दिखा तो वो फिजियोलॉजिकल होगा, नहीं सॉरी वो पैथोलॉजिकल होगा, ठीक है। फर्स्ट ट्वेंटी फोर आवर में दिख सकता है वो पैथोलॉजिकल, अगर बाद में दिखा तो फिजियोलॉजिकल हो सकता है, ठीक है। कॉन्जुगेटेड होगा, always unconjugated urine does not stain diaper. अगर यूरिन डायपर को स्टेन कर रही है, कलर दिख हो गई है, तो वो हमेशा पैथोलॉजिकल होगा, ओके। पाम और सोल कभी भी स्टेन नहीं होंगे क्योंकि इतना ज़्यादा नहीं बढ़ेगा, ठीक है। पाम सोल कितना फिफ्टीन के ऊपर ही होता है, इतना नहीं, इसमें पाम और सोल से आपको स्टेन दिख सकता है, ठीक है। Increase in indirect indirect bilirubin बोल दिया है, अनकॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन बढ़ेगा, ठीक है। Increase urobilinogen and decrease urine bilirubin, okay. ये तीन चीज़ें याद रखनी, बार बार पूछी जाती है, इसलिए मैंने यहाँ पे स्टिक हाईलाइट कर दिया, ओके। इनडायरेक्ट बिलीरुबिन बढ़ेगा, यूरोबिलिनोजन और बिलीरुबिन डिक्रीज करेगा, ठीक है। पैथोलॉजिकल के कॉजेज याद रखना आपको। अनकॉन्जुगेटेड मतलब इनडायरेक्ट के क्या क्या हो सकते हैं, तो या तो बिलीरुबिन प्रोडक्शन बढ़ गया या तो कॉन्जुगेशन कम हो गया। अब प्रोडक्शन कैसे बढ़ जाएगा, अगर आरबीसी टूटने लगे, हेमोलाइटिक डिसऑर्डर है, तो उसमें erythroblastic fetalis, hereditary spherocytosis, G six P D deficiency, okay. अब कॉन्जुगेशन खत्म हो गया उसमें क्लिगरन नज़ार हो सकता है जिसमें यूजी पीजीटी एंजाइम की डिफिशियंसी होगी, ठीक है। फर्स्ट में कंप्लीट डिफिशियंसी है, सेकंड में पार्शियल, और गिलबर्ट सिंड्रोम, ये दो सिंड्रोम याद करना है जिसमें कॉन्जुगेशन कम हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं कॉन्जुगेटेड की। तो कॉन्जुगेटेड में ऑब्स्ट्रक्टिव हो सकता है, मतलब ऑब्स्ट्रक्शन कॉन्जुगेशन हो रहा है, लीवर में हो रहा है सब कुछ, बस लीवर के बाहर आने पे उसकी जो डक्ट वगैरह है वो बंद हो गई, ठीक है। ये आपको रोटर सिंड्रोम में मिलेगा, एक्स्ट्रा हेपेटिक बिलियरी एट्रेजिया में मिलेगा, डुबिन जॉनसन में मिलेगा और कैरोलिस डिजीज में। डुबिन जॉनसन में याद रखना डार्क लीवर, ओके, डी से डार्क, ये पूछते हैं ना, हाईलाइट कर देता हूँ मैं आपके लिए। Dubin Johnson, sorry Dubin Johnson dark, ठीक है। नॉन ऑब्स्ट्रक्टिव में इन्फेक्शन हो सकता है, टॉक्सिन हो सकता है, metabolic causes, not very much important. ये पाम और सोल्स का मैं बोल रहा था, ये इंपॉर्टेंट है, ओके। पाम और सोल्स कब येलो होंगे? जब पंद्रह से ऊपर होगा, ठीक है। येलो फेस आपको चार से छः में दिखेगा, चेस्ट कब से छः से आठ में दिखेगा, ठीक है। कर्नेटस मतलब बेसल गैंग्लिया का येलो स्टेनिंग हो गया, ओके, बच्चों में होता है। अब ट्रीटमेंट क्या देते हैं हम? फोटोथेरेपी देते हैं। कौन सी लाइट है ये रिमेंबर कर, चार सौ साठ से चार सौ नब्बे लाइट। बिलीरुबिन इससे ल्यूमिरुडिन में कन्वर्ट हो जाता है और वो यूरिन के साथ एक्सक्रीट हो जाता है, ओके, आइसोमराइजेशन हो जाता है उसके कारण एक्सक्रीट हो जाता है। फोटोथेरेपी पिगमेंटेशन पर अफेक्ट नहीं करती, ओके, बेबी के, बेबी काला है गोरा है कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कट ऑफ की बात करें तो कब करनी है फोटोथेरेपी? पंद्रह से ऊपर हो या बीस के ऊपर हो और बहत्तर घंटे हो गया, ठीक है। इन एक्सचेंज ट्रांसफ्यूजन कब करना है? बीस से या पच्चीस से ऊपर ना, चौबीस से अड़तालीस घंटे में बीस, उसके बाद पच्चीस, ठीक है। ये कुछ डाटा याद रखना है आपको। आर एच इनकम्पेटिबिलिटी बुलाते हैं अपन, तो मदर नेगेटिव है और बच्चा पॉजिटिव है, ठीक है। तो उसकी वजह से पहले में पहली प्रेगनेंसी में सेंसिटाइजेशन होता है, आपने भी सुना, और सेकेंड प्रेगनेंसी में मैं पूरी प्रोसेस पे नहीं जाऊंगा क्योंकि rapid revision आपको जो जो याद करना है वो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यही है, इसमें क्या क्या बढ़ जाएगा, ठीक है। अनकॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन बढ़ेगा, ये तो सिंपल सी बात है, ओके, क्योंकि आरबीसी टूट रहे। स्टूल स्टर्कोबिलिन भी बढ़ जाएगा, ठीक है, और यूरिन में यूरोबिलिन बढ़ जाएगा, ठीक है। Urine not increase in urine bilirubin, bilirubin की इंक्रीज नहीं होगी यूरिन में, ओके। तो ये चार पॉइंट याद रखने पूछे गए हैं एम्स में, ठीक है। माइक्रो न्यूट्रिएंट की बात करें, सबसे पहले शुरू करते हैं विटामिन ए, ये स्टेज याद करनी है। X N, okay, night blindness, one A one, one A B, one A one B. Conjunctival मतलब पहले कंजक्टिवल से शुरू करते हैं, कंजक्टिवल सूख गया, उसके बाद कंजक्टिवल में वाइट स्पॉट आ गया, फिर बीच में आते हैं सेकंड में कॉर्निया जीरो से, मतलब कॉर्निया सूख गया, फिर कॉर्निया में अल्सर हो गया, थर्ड में कॉर्निया में वन थर्ड अल्सर हुआ था, फिर मोर देन वन थर्ड हुआ, फिर कॉर्निया स्क्लार हुई, सीक्वेंस वाइज ही है, ठीक है, पूछेंगे तो नहीं, बस सीक्वेंस याद कर लेना।
ट्रीटमेंट में आपको पता है छः महीने से कम हो तो पचास हज़ार इंटरनेशनल यूनिट, छः से बारह हो तो एक लाख, बारह से ऊपर मतलब एक साल के ऊपर तो दो लाख इंटरनेशनल यूनिट। और ट्रीटमेंट के लिए हमें क्या देना, जीरो वन और फोर्थ वीक, ठीक, थ्री डोज इन डिफिशियंसी। बाकी हम नॉर्मली एक ही डोज देते हैं। प्रोफाइलेक्सिस ये पूछना, ये याद रखना ज़रूरी। नौ महीने से स्टार्ट करते हैं विटामिन ए का प्रोफाइलेक्सिस, हर छः महीने में देते हैं, ठीक है, पाँच साल की उम्र तक, ठीक है। बी वन की बात करें तो berry berry B one deficiency होगा, ड्राई और वेट। वेट में क्या होगा, congestive cardiac fail failure, oedema. Dry में होगा पेरिफेरल न्यूराइटिस और पैरालिसिस ऑफ लोअर लिम्ब, ठीक है। राइबोफ्लेविन वैसे तो नहीं पूछेंगे, सारे लिख दिए मैंने। राइबोफ्लेविन, ग्लोसाइटिस और चिलोसिस होगा, ठीक है, बी टू की डिफिशियंसी। नियासिन के पूछते हैं, pellagra, dermatitis, diarrhoea, dementia, castle necklace, ये तो फोटो भी आता है, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट, हर बार ही पूछते हैं, इस बार भी आएगा, देख लेना। पायरिडॉक्सिन डिफिशियंसी, रिफ्रैक्टिव सीजर, बच्चों में अगर रिफ्रैक्टिव सीजर है मतलब कुछ देने से भी कंट्रोल नहीं हो रहा तो पायरिडॉक्सिन डिफिशियंसी की वजह से होता है। कोबालामिन डिफिशियंसी में मेगालोब्लास्टिक एनीमिया और थ्रोम्बोसाइटोपिनिया मिलता है। फोलेट डिफिशियंसी में मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, बायोटिन में periorifice scaly dermatitis. Okay, vitamin D का जो कंप्लीट है वो नेक्स्ट अपन rapid revision के पार्ट में करेंगे ना, कंप्लीट पढ़ेंगे, विटामिन डी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, के की बात करें हम तो को फैक्टर है गामा ग्लूटामाइल कार्बोक्सिलेस के लिए, जो कि कार्बोक्सिलेशन करते हैं फैक्टर टू सेवन नाइन टेन का। ओके, ये के वन को फाइलोक्विनोन बोलते हैं, के टू को मेलाक्विनोन बोलते हैं। ट्रीटमेंट क्या होता है, नियोनेट्स, नियोनेट्स में one M G vitamin K inject करते हैं, हम प्रोफाइलेक्सिस भी देते हैं, ठीक है। और मोस्टली गट बैक्टीरियाज बनाते हैं के टू, है ना, विटामिन के, और हम एंटीबायोटिक दे दे के मोस्टली ऐसा करते हैं, हम विटामिन के की डिफिशियंसी करा देते हैं, ठीक है। इसकी वजह से भी कभी कभी ब्लीडिंग स्टार्ट करते हैं। एंटीबायोटिक जहाँ तक प्रिस्क्राइब नहीं है तब तक नहीं देनी चाहिए, ठीक है। Zinc is a part of super oxide dismutase, है ना, एंटीऑक्सीडेंट ऑप्शन होता है। आर डी एस का दो से चार M G per K G per day, ठीक है। डिफिशियंसी अगर होगी तो आपको पता ही है एक्रोडर्मेटाइटिस एंट्रोपैथी का होगा, मतलब माउथ और एनल रीजन पे आपको अलग से एक्जिमेटस जो लीजन्स दिखेंगे वो जिंक डिफिशियंसी। आपने फ़ोटो भी देखा होगा, ये तो इंपॉर्टेंट है इसका फ़ोटो, ओके। नहीं देखा हो तो अभी भी देख सकते हैं ना सर्च करके, ठीक है। एनीमिया हो सकता है, एलोपेशिया हो सकता है, injective impaired immune function, hypogonadism, ठीक है। National iodine deficiency disorder control programme, ठीक है। टारगेटेड कितना है, थर्टी पी एम मैन्युफैक्चरिंग पे, पंद्रह पी एम डिस्ट्रीब्यूशन लेवल पे, ठीक है। ये दो याद करना है इसके, थर्टी और फिफ्टीन, ठीक है। माल न्यूट्रिशन की बात करें तो एक्यूट और क्रोनिक माल न्यूट्रिशन और मरास्मस की बात करेंगे तो क्वाशियोरकोर सिर्फ प्रोटीन डिफिशियंसी, जबकि मरास्मस प्रोटीन और एनर्जी डिफिशियंसी दो में।
एडिमा आपको मिलेगा क्वाशियोरकर में, मरास्मस में नहीं मिलेगा। ओके, एपेटाइट पुअर होगी और इसमें काफ़ी ज़्यादा होगी। सीएनएस में अपैथी और एक्टिव चाइल्ड होगा मरास्मस वाला। हेपेटोमेगाली इसमें होगी, इसमें नहीं दिखेगी। स्किन और हेयर चेंजेस इसमें ज़्यादा दिखेंगे, इसमें नहीं होंगे। ठीक है, तो पाँच पॉइंट आपको याद रखना है। ओके, सीवियर एक्यूट मालन्यूट्रिशन किसको बोलेंगे? छः से पाँच साल का अगर है, हाइट थ्री स्टैंडर्ड डेविएशन से नीचे है, सर्कमफ्रेंस eleven point five, twelve point five malnutrition और सीवियर एक्यूट मालन्यूट्रिशन का भी इलेवन पॉइंट फाइव। ठीक है, हमने ट्वेल्व पॉइंट फाइव की बात आगे करी थी। ठीक है, और दोनों तरफ सिमेट्रिकल बाइपेडल एडिमा है। कॉम्प्लिकेशन की बात करें हमें तो शील्ड डेट से याद रखना है। Sugar deficiency, hypothermia, infection, electrolyte imbalance, dehydration deficiency और माइक्रोन्यूट्रिएंट। ठीक है, look for complication in treated. Treatment क्या है? हाइपोग्लाइसीमिया का ट्रीटमेंट टेन परसेंट डेक्सट्रोज है, HIPOTHERMIA का dry and warm, dehydration W H O R S and ReSoMal, electrolyte imbalance का क्या है? Supplement, potassium and magnesium infection के लिए एंटीबायोटिक स्टार्ट करना है। ये बात ध्यान रखना, iron started one to two weeks later. Okay, क्योंकि आयरन सूटेबल नहीं होता इन्फेक्शन के केसेस में भी हम आयरन नहीं देते, ऑक्सीडेंट स्पीसीज की तरह काम करते हैं, इसलिए एक दो हफ्ते बाद स्टार्ट करना है। ठीक है, न्यूट्रिशनल रिप्लीटेशन सत्तर से स्टार्ट करना और डेढ़ सौ किलो कैलोरी तक जाना है। ओके, अब बात करेंगे हम जेनेटिक डिसऑर्डर की, तो Mendelian and non Mendelian disorder की बात करें। मेंडेलियन में autosomal dominant recessive, X link dominant recessive, tri trinucleotide mitochondrial genomic imprinting. ठीक है, बस आपको याद ही रखना है, ऑटोसोमल डोमिनेंट के नाम याद रखना है, इसके अलावा कुछ नहीं बात करना। तो स्वमो से von William, achondroplasia, Marfan's, osteogenesis imperfecta, spherocytosis cell, आपने जो ट्रिक बनाई है ऑटोसोमल डोमिनेंट याद रखना है। ठीक है, autosomal recessive A B C von, है ना, हेलीकॉप्टर में बीटा थैलेसिस्टिक और वॉन वॉन गिरके विल्सन। ठीक है, एक्स लिंक रिसेसिव में मोस्टली सभी आ जाएंगे, G six Duchenne, Fabry, haemophilia, viscot, X link dominant में अल्पोर्ट और रेट। ठीक है, और पेडिग्री एनालिसिस ये ध्यान रखना है। एनालिसिस में हमेशा ध्यान रखना है कि डोमिनेंट इनहेरिटेंस अगर होगा तो एक जो अफेक्टेड चाइल्ड है उसका पेरेंट भी अफेक्टेड होगा, मतलब डोमिनेंट है। और फादर टू सन अगर ट्रांसफ्यूजन हो रहा है मतलब वो एक्स लिंक नहीं हो सकता, ठीक है, रूल आउट एक्स लिंक। अगर सारे चिल्ड्रन अफेक्टेड है फीमेल के तो वो माइटोकॉन्ड्रियल हो गए। तो पेडिग्री एनालिसिस में तीन पॉइंट याद रखोगे सारे ही बन जाएंगे। ओके, नॉन मेंडेलियन में ट्राई न्यूक्लियोटाइड रिपीट फ्रेजाइल एक्स होता है, सी जी जी हंटिंगटन होता है, केज। ओके, इसके अलावा भी एक होता है, याद नहीं आ रहा पर आप ध्यान कर लेना। ये दो पूछ सकते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के लिए मेलाज है और कीम सेगर है सिंड्रोम है, पर एक अभी तक पूछा नहीं। प्रेडर विलाई और एंजलमैन पूछ रखा है। ओके, जीनोमिक इम्प्रिंटिंग की वजह है ना। एक में P M maternal disomy, A M maternal deletion, ठीक है। ये मैटरनल डिलीशन होता है, पैटर्नल डाइसोमी, ये आपको याद रखना है इसमें, ठीक है। इसमें पेरेंट्स का जो फादर का है वो डिलीट हो गया, मदर का डबल हो गया, ठीक है, उसकी वजह से हो गया। इसमें उल्टा हुआ है एंजलमैन में, ठीक है। डाउन सिंड्रोम की बात करें हम तो ट्राइसोमी ट्वेंटी वन है, पता है। ए वी एस डी सबसे ज़्यादा कॉमन मिलता है, ठीक है। ड्यूडनल एट्रीजिया मिलता है, ठीक है। इसके कुछ central gap, cement crease, protruding tongue, low nasal bridge, ear low set नहीं पूछेंगे, बट याद रखना है, ये याद रखना है। क्वाड्रुपल टेस्ट, ओके, ये पूछ सकता है। हाई ऊपर जाएगा और मी नीचे आएगा, ठीक है, मतलब हाई ऊपर जाएगा क्या एच सी जी बढ़ेगा और इनहिबिन बढ़ेगा, और एम ई मी नीचे जाएगा मतलब मैटरनल अल्फाफेटन एस्ट्रोजन कम होगा, ठीक है। ये ट्रिक है, याद रखना है। हाई ऊपर जाएगा, हाई करने के बाद हाथ ऊपर करते हैं ना, उसी तरह। टर्नर सिंड्रोम में ये हर बार पूछेंगे और आप इजीली समझ जाओगे। निप्पल वाइड लिस्ट है, वेब नेक्ट है, बार बॉडी एबसेंट है, ठीक है, ओवरीज अंडर डेवलप है, शॉर्ट स्ट्रेचर है, इंटेलिजेंट यूजली नॉर्मल होता है, ठीक है। ट्राइसोमी अट्ठारह एडवर्ड, अट्ठारह एटीन, रोकर ब्रोटोफ्लिस, थर्टीन पटाओ, ये याद रखना है। नूनान सिंड्रोम के लिए क्या याद रखना है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी इसमें मिलेगी, जबकि टर्नर में नहीं मिलेगी। ये मेल टर्नर है, ओके। एंटी मोंगोलॉइड स्लांट दिखेगा, मोंगोलॉइड किसमें दिखेगा आपको, डाउन में। मोंगोलॉइड इस ये ऐसा है तो मोंगोलॉइड हमेशा ऐसा होगा, ठीक है। ये मोंगोलॉइड है, ये अपने को डाउन मिलता है, ओके। ये एंटी मोंगोलॉइड आपको नूनान में मिल रहा है। Glycogen storage disease mostly biochemistry में पढ़ हम डिफाइन कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा, जो भी है मोस्टली बायोकेमिस्ट्री में पढ़ेंगे अपन। पहला है वॉन गिरके डिजीज़, ओके, जिसमें ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिफिशियंसी होती है, सिर्फ लीवर में होता है। डोल लाइक फेसिस, हाइपोग्लाइसीमिया, हेपेटोमी के लिए हाइपर यूरिसीमिया, हाइपरलिपिडीमिया, इसमें आपका सारा क्वेश्चन बन जाएगा, ओके। सेकेंड होते हैं पॉम्पीज, ठीक है, वॉन गिरके की वजह से तो पॉम्पीज, जिसमें एसिड माल्टेज डिफिशियंसी होती है, सिर्फ मसल में प्रेजेंट होता है ना। हाइपोटोनिया कार्डियो के लिए, हेपेटोमी के लिए मिलेगी। सी से डी कोरीज डिजीज में डी ब्रांचिंग, ठीक है। ए से बी एंडरसन में ब्रांचिंग, ठीक है। इसमें लिमिट डेक्स्ट्रन बढ़ जाते हैं, ठीक है। अगर डी ब्रांचिंग है मतलब ये ब्रांच कट नहीं कर सकते इसकी, तो इतना इतना हमेशा बढ़ जाएंगे, ये इनको डेक्स्ट्रन बोलते हैं, लिमिट डेक्स्ट्रन्स, तो ये सब बढ़ जाएंगे, ठीक है।
कोरीज में अमाइलोप्लेक्टिन बढ़ जाते हैं क्योंकि ब्रांच करने के लिए नहीं है, सीधे सीधे लंबी चेन बढ़ जाएगी, ठीक है। मेकार्डल याद रखना है, ठीक है। Muscle phosphorylase present in muscle, most common in adult, okay. Heart disease तो नहीं पूछेंगे आपसे, हेपेटिक फॉस्फोराइलेशन माइल्ड डिजीज़ है, हेपेटिक। मेकार्डल याद रखनी है इसमें, और इनके नाम याद रखना, सी से डी कोरीज में डी ब्रांचिंग, ए से बी एंडरसन से ब्रांचिंग। और याद रखना आपको एसिड माल्टेस पॉम्पीज में, और इसका वॉन गिरके का ये एंजाइम याद रखना है, ठीक है। बाकी गैलेक्टोसीमिया में तो एक ही आपको ऑयल ड्रॉप कैटरेक्ट आपको दिखेगा ना, गाल्ड की डिफिशियंसी, गैलेक्टोकेन, ठीक है। ऑयल ड्रॉप दिखे जहाँ पे भी वो गैलेक्टोसीमिया कर देना आपको। अमीनो एसिड मेटाबॉलिज्म आपको मोस्टली ये ऑर्डर याद रखना है। टॉम कैट किस में दिखेगा, मल्टीपल कार्बो, बॉयल कैबेज दिखेगा टायरोसिनिया में, बर्न शुगर दिखेगा मेपल सिरप यूरिन में, मस्की और माउजर फिनाइल कीटोरिया में, ठीक है। फिनाइल कीटोरिया फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज की डिफिशियंसी होती है, बायोकेमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा, ठीक है। एल्केप्टोन यूरिन में homogentisic acid oxidase, dark urine on standing, ठीक है। एल्बिनिज्म में टायरोसिनेज डिफेक्ट है। ये सारे बायोकेमिस्ट्री के क्वेश्चन है, मैंने ऐड कर दिए हैं कुछ कुछ इंपॉर्टेंट जो है, ठीक है। इम्यून डिसऑर्डर में वगैरह विस्कोट एल्ड्रीज का वास्प जीन होता है और ये ट्रायड याद करना है, ठीक है, ये पूछेंगे आपसे, ठीक है। एक्जिमा, रिकरेंट इन्फेक्शन, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, ठीक है। डीजॉर्ज सिंड्रोम भी याद करना है, केज ट्वेंटी टू से नाम है। कार्डियक एनोमली ए से है, abnormal facies, thymic hypoplasia, cleft palate, hypokalaemia और बाईस का डिलीशन होता है, ठीक है। फिर एक क्रॉनिक ग्रेनुलोमेटस डिजीज या पैथो का है, पर इधर भी डिस्कस किया है। N A D P oxidase की कमी की वजह से ना, जो ऑक्सीजन को रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज में कन्वर्ट करता है और फ्री रेडिकल से बैक्टीरिया मर जाते हैं, पर बैक्टीरिया मर नहीं पाते इसकी डिफिशियंसी की वजह से, इसलिए रिकरेंट इन्फेक्शन होता है, कैटला और ग्रेन्युलर फॉर्मेशन होता है, है ना। डायग्नोसिस अपन नाइट्रो ब्लू टेट्राजोलियम टेस्ट से करते हैं, ठीक है। ल्यूकोसाइट एडिशन डिफेक्ट ये भी पैथो का है, पर हम इधर डिस्कस कर रहे हैं। L A D one two one में किसका डिफेक्ट होता है, इंटीग्रिन का डिफेक्ट होता है, ठीक है। ये चिपकने के लिए जो काम करता है, उधर जाने के लिए काम करता है ना, उसका डिफेक्ट होता है। जबकि एल ए टू टी में सिलेक्टिन की डिफिशियंसी, सिलेक्टिन हमेशा रोकता है ना, स्लो करता है स्पीड। ये दिखेगा आपको delayed fall of umbilical cord stump, ठीक है। ये डिलेड होगी अगर क्वेश्चन में है तो L A D to mark करना है, क्वेश्चन आ चुका है ना, अम्बिलिकल कॉर्ड बाद में फॉल ऑफ कर रही है तो वो एल ए डी टू है, ठीक है। शेडेक हिकाची सिंड्रोम याद करना है आपको। लाइस जो प्रोटीन होता है जो बैक्टीरिया को लाइसोसोम तक ले जा रहा था वो नहीं होता है, जिसके कारण जाइंट ग्रेन्युलोमा दिखेंगे, हाइपोपिगमेंटेड हेयर दिखेंगे और फ्रिक्वेंट इन्फेक्शन दिखेंगे, ओके। अब बात करते हैं वास्कुलाइटिस की। मीडियम वेसल में क्या है, कावासाकी क्रीम याद रखना, conjunctivitis, rash involve trunk, oedema, adenopathy, strawberry tongue, ठीक है। कॉम्प्लिकेशन इसमें एम आई होता है, आई वी आई जी और एस्पिरिन देते हैं, ठीक है। क्रीम याद रखना, क्रीम।
स्मॉल वेसल में Henoch Schonlein purpura I G A T mediated vasculitis इसमें, ये याद करना। पाल्पेबल पर्प्यूरा कहाँ जहाँ पे भी आ गया वहाँ हेनोशोलिक पर्प्यूरा लिखना है, ठीक है। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया एब्सेंट होता है, ठीक है, फिर भी पर्प्यूरा है, ठीक है। तो ये हमारा पहला पार्ट लगभग हमने कंप्लीट कर दिया। सेकेंड पार्ट में हम और डिटेल में लाएंगे कि जो जो बचा हुआ है, मतलब पीडिया लगभग पूरी कवर हो गई है इसमें, ठीक है। अब जो C V S R respiratory system ये सब है सेकेंड पार्ट में पूरा कंप्लीट है। दो पार्ट में पूरा आपका रैपिड रिवीजन हो जाएगा Pediatrics का। ये सात दिन के लास्ट सात दिन के लिए आप बिल्कुल इससे रैपिड रिवीजन करें, लास्ट सात दिन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, अगर वीडियो अच्छा लगे है तो लाइक और subscribe ज़रूर करिएगा। Thank you doctors.